फुल्ली एसी, जब तक आप लोग मेरे को ठंड हो गया नहीं बोलेंगे तब तक बंद नहीं होगा।
कोई दिक्कत।
<laughs> अगर भैया का यूट्यूब देख के अगर आप लोग आते हैं तो हम खाना भी खिलाएंगे।
दोस्तों यही है रुपईडीहा बस अड्डा, यहीं से आपको हर जगह के लिए बहराइच और हर जगह के लिए बसें मिल जाएंगी। तो दोस्तों यही सामने जो आप देख रहे हैं यही है नेपाल बॉर्डर, यहीं से इसी को पार करके हम लोग जाएंगे नेपाल।
जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद होगा अच्छे होंगे। स्वागत है आपका एक नए सफ़र में और स्वागत करते हैं आपका बहराइच के बहराइच रेलवे स्टेशन पे। तो दोस्तों आज हम आपको ले चलेंगे एक पुराने ज़माने की मीटर गेज ट्रेन जो बहराइच से चल के नेपालगंज को जाती है। नेपाल में आपको एंट्री कराएंगे, वो भी मात्र 35 रुपये में। तो आइए दोस्तों आपको ले चलते हैं बहराइच से नेपालगंज। और दोस्तों ये देख लीजिए बहराइच रेलवे स्टेशन के बाहर का नज़ारा कुछ ऐसा है। छोटा सा दुकानें हैं, मार्केटें हैं और ये है बहराइच रेलवे स्टेशन। कितना शानदार सुबह सुबह का नज़ारा आपको दिख रहा होगा। तो आइए चलते हैं स्टेशन के अंदर। और दोस्तों हमने ये ले लिया प्लेटफॉर्म पे एंट्री और सामने खड़ी है अपनी मीटर गेज ट्रेन, ऐतिहासिक ट्रेन जो आज के ज़माने में भी चल रही है। जहाँ तक बात करें आज के ज़माने की ब्रॉडगेज लाइन की, तो मात्र हमको लगता है यही एक ट्रेन बची होगी अपनी जो बहराइच से नेपालगंज जाती है मीटर गेज ट्रेन। तो आइए ले चलते हैं इसके रोमांचक सफ़र में आपको। 6:25 हो रहे हैं और 6:30 पे सुबह सुबह यहाँ से चलती है अपनी मीटर गेज ट्रेन। तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं प्लेटफॉर्म पे और ये हमने ले लिया है टिकट, आप लोग देख सकते हैं बहराइच से नेपालगंज रोड, और टिकट पड़ा है हमको मात्र 35 रुपये का। तो देख सकते हैं आप लोग, मात्र आप 35 रुपये में बहराइच से नेपालगंज जा सकते हैं और नेपाल की यात्रा कर सकते हैं और नेपाल घूम सकते हैं। तो दोस्तों सामने खड़ी है अपनी मीटर गेज ट्रेन। तो आइए इसका लोकोमोटिव दिखा देते हैं आपको और फिर ले चलते हैं आपको इसके जर्नी पे। सुबह सुबह का शानदार नज़ारा आप लोग देख सकते होंगे। ठंडी का समय है और सुबह का शानदार नज़ारा, क्या मस्त नज़ारा है सुबह सुबह का शानदार नज़ारा। तो आइए लोकोमोटिव देख लीजिए। तो दोस्तों यही है अपने इज्जत नगर सेट का YDM 4 locomotive जो अपने ट्रेन।
और दोस्तों अभी आपने देखा ट्रेन हॉकिंग कर चुकी है और ट्रेन डिपार्ट ले रही है। तो आइए चलते हैं और जर्नी की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों ये देख सकते हैं बहराइच से अपने ट्रेन का डिपार्चर हो चुका है अपने राइट समय 6:30 से। और बच्चों को देखिए <laughs> देखने के लिए आ चुके हैं ट्रेन को अपने। सुबह सुबह का काफ़ी शानदार नज़ारा। आइए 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 महाराज। और भैया देखिए थोड़ा सा लेट हो गए और इन्होंने ले लिया एंट्री। तो ऐसे आप लोग ना करें और समय से आ जाएं स्टेशन और समय से ट्रेन पकड़ें, क्योंकि ऐसे चलती ट्रेन में यात्रा करना खतरनाक हो सकता है। तो दोस्तों सुबह सुबह का टाइम है और आप लोग नज़ारा देख सकते हैं, पीछे काफ़ी घना कोहरा है सुबह सुबह के टाइम में। और बात करें इस ट्रेन की तो ये ट्रेन चलती है हफ्ते के सातों दिन सुबह 6:30 बजे बहराइच से नेपालगंज के लिए। तो आपको जब कभी नेपालगंज जाना हो या नेपाल जाना हो तो आप इस ट्रेन को पकड़ सकते हैं सुबह के 6:30 बजे। तो दोस्तों ट्रेन अपनी अराइव होते हुए नानपारा जंक्शन पे, और दूसरी तरफ भी खड़ी है अपनी YDM 4 locomotive के साथ मीटर गेज ट्रेन जो नेपालगंज से चलकर बहराइच को जाती है। और ये देखिए रिंग लेते हुए अपने स्टेशन के कर्मचारी। और दोस्तों नानपारा में अपनी ट्रेन खड़ी हुई और दूसरी ट्रेन यहाँ से निकलते हुए नानपारा जंक्शन से।
तो दोस्तों समय हो रहा है 8:05 और अपनी ट्रेन आ चुकी है नानपारा जंक्शन पे। और पीछे आप अपने फूड प्लाजा देख रहे हैं, रेल आहार। यहाँ पे आप कुछ भी खाने पीने का आइटम आपको मिल जाएगा। और यहाँ से नानपारा जंक्शन इसलिए क्योंकि यहाँ से एक लाइन अपनी मैलानी की तरफ जाती है, इसीलिए जंक्शन पॉइंट भी है। और यहाँ पे अपनी ट्रेन का मतलब रुकने का टाइमिंग आधे घंटा था, लेकिन ट्रेन मतलब काफ़ी लेट आई है क्योंकि पीछे आउटर पे काफ़ी देर खड़ी रह गई थी, तो ट्रेन अपनी लेट आई है, इसीलिए बस 5 मिनट रुकने वाली है। तो दोस्तों नानपारा से अपनी ट्रेन डिपार्च करते हुए नेपालगंज रोड, और इसी के साथ अपनी ट्रेन नेपालगंज रोड पे अराइव होते हुए।
तो फाइनली दोस्तों अपनी ट्रेन आ चुकी है नेपालगंज रोड पे और यहीं पे ख़त्म हो जाती है अपने और इस ट्रेन की जर्नी। तो आइए अब यहाँ से आपको ले चलते हैं बॉर्डर क्रॉस करके नेपाल और वहाँ का दिखाते हैं कुछ सीन। तो दोस्तों इस समय हम लोग आ चुके हैं नेपालगंज रोड स्टेशन के बाहर और बाहर का नज़ारा आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ से अपने नेपाल बॉर्डर की दूरी पड़ती है मात्र 1 किलोमीटर। तो 1 किलोमीटर के बाद हम लोग बॉर्डर क्रॉस करके जाएंगे आज नेपाल के अंदर। और दूसरी तरफ हम आपको दिखा दे रहे हैं अपने पीछे दूसरी तरफ ठीक स्टेशन के सामने ही अपना बस स्टैंड पड़ता है। यहाँ से आपको हर जगह के लिए बसें मिल जाएगी अपने यूपी में जहाँ भी जाना हो या फिर और कहीं भी। तो ये है बस स्टैंड। चलिए आइए चलते हैं बॉर्डर की तरफ। दोस्तों यही है रुपईडीहा बस अड्डा। यहीं से आपको हर जगह के लिए Bahraich और हर जगह के लिए बसें मिल जाएंगी। तो दोस्तों यही सामने जो आप देख रहे हैं यही है नेपाल बॉर्डर। यहीं से इसी को पार करके हम लोग जाएंगे नेपाल के अंदर। तो दोस्तों यही है नेपाल बॉर्डर। तो दोस्तों welcome to Nepal, स्वागत है आपका नेपाल में। और पीछे जो आप बॉर्डर देख रहे हैं यही बॉर्डर पार करके हम लोग आ चुके हैं नेपाल में। और यहाँ से आप भी आ सकते हैं नेपाल के अंदर। और यहाँ पे कोई भी आईडी की ज़रूरत नहीं पड़ रही है, लेकिन आप अपना आईडी साथ में रखेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि आधार कार्ड वगैरह हो सकता है चेक हो, लेकिन यहाँ पे हम लोग से कोई भी आईडी नहीं मांगेंगे। तो चलिए नेपाल का आपको टूर करवा देते हैं। तो दोस्तों इस समय हम लोग आ गए हैं बस अड्डे पे। आप लोग देख सकते हैं ये नेपाल का काठमांडू जाने वाला बस अड्डा है। यहाँ से आपको काठमांडू के लिए बस मिल जाएगी। और आप पर पीछे देख सकते हैं छोटी गाड़ी भी है जो आपको काठमांडू तक ले जाएगी, ये भी उपलब्ध है। तो इसके लिए आपको मतलब इस समय पीक सीजन चल रहा है तो आपको 2-3 दिन पहले ही बुकिंग कराना होगा, वरना आप तुरंत आएंगे तो आपको दिक्कत होगा, सीट मतलब मिल नहीं पाएगा। यही इन्फॉर्मेशन थी। तो चलिए मिलते हैं। तो दोस्तों इस समय हम लोग आ चुके हैं नेपालगंज बस स्टैंड पे और यहाँ से आपको काठमांडू के लिए हमेशा बसें मिल जाएंगी और छोटी टैक्सी भी मिल जाएंगी। तो पीछे हमारे भैया खड़े हैं जो हमको बस से लेके जाएंगे, तो इनका भी नंबर डिस्क्रिप्शन में आपको दे देंगे। और ये देखिए पीछे बस खड़ी है, Bullet bus service, Bullet air bus, जो हमको काठमांडू तक लेके जाएगी। तो आइए चलते हैं अंदर, अंदर का इंटीरियर आपको दिखा देते हैं। बाहर से बस का नज़ारा काफ़ी शानदार बस है भाई, पूरी फुल्ली एसी बस है। और आप अंदर चलते हैं, आपको देख लीजिए अंदर का नज़ारा क्या काफ़ी आकर्षक है इंटीरियर। और ये देख लीजिए 2x2 का सीट अरेंजमेंट मिल जाएगा, फुल्ली एसी बस है और काफ़ी शानदार लुक है इसमें।
काफ़ी आपको आरामदायक और एसी और सस्पेंशन सारे चीज़ मिल जाएंगे, तो आपको यात्रा में कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। देख सकते हैं सामने LCD भी है और सारी सुविधा है इसमें। तो आप एकदम आइए और आराम से काठमांडू, पोखरा जहाँ भी जाना हो जा सकते हैं।
नंबर वगैरह आपने हमें दे ही दिया है, तो बताइए क्या क्या सुविधा है।
नमस्कार। हमारे बस में एसी है, पानी भी मिलता है और कुरमुरे भी मिलता है।
अच्छा जी जी।
और यहाँ से 6 बजे शाम को निकलता है, 8 बजे काठमांडू पहुँच जाता है।
शाम को? अच्छा, सुबह 8 बजे पहुंचा दोगे?
हाँ,
कितना फेयर वगैरह क्या नेपाली में 2000 रुपये, 2200?
नेपाली में 2200 रुपये भाड़ा किराया है इसका।
अच्छा,
और इंडियन करेंसी
इंडियन में बोलेगा तो 1300 रुपया।
1300।
1300 रुपये लेंगे।
1300 रुपये हम लोग लेते हैं, खाना वाना कुछ भी नहीं है। पर अगर भैया का यूट्यूब देख के अगर आप लोग आते हैं तो हम खाना भी खिलाएंगे,
<laughs>
खाना भी खिलाएंगे,
ये मेरा वादा है। हाँ
वाह वाह वाह, क्या बात है, बहुत बहुत धन्यवाद भैया।
बहुत बढ़िया। और एक चीज़ हम पूछना चाहते थे, ये शाम को 6 बजे यहाँ से निकलती है, फ़ोन कर ले या फिर?
हाँ, मेरा नंबर है, मेरे को मार लीजिए, मेरा नंबर पे फ़ोन मारे।
हाँ अच्छा,
अगर मैं यहाँ पे हूँ या नहीं हूँ फिर भी मेरा फ़ोन लगता ही रहेगा।
हाँ हाँ, अच्छा,
प्रत्येक दिन मेरा एक गाड़ी इधर से जाता है, डेली जाता है।
डेली जाता है। अच्छा अच्छा अच्छा,
तो अगर मैं काठमांडू हूँगा तो नेपाल से आप लोग होंगे तो एक कॉल मेरे को मारे, आपको सीट मिल जाएगा।
सीट मिल जाएगा। अच्छा, बहुत बढ़िया है।
हाँ
तो यहाँ से शाम को 6 बजे जाएगी, सुबह 8 बजे पहुँचा देगी।
हाँ, सुबह 8 बजे।
अच्छा, एक और बात और बताइए कि अगर कोई बंदा पहले से बुकिंग नहीं करता है, तुरंत आता है, तो उसके लिए मिल जाएगा कि नहीं?
हाँ, उसके लिए भी मिल जाएगा, पर लेकिन वो इंडिया में तो वो अलाउ नहीं है कैबिन में बैठने का, पर इधर पे कैबिन सीट होता है।
हाँ, अच्छा, केबिन सीट
अच्छा, केवल
हाँ, मतलब आपातकालीन, मतलब
होता <laughs> आप, हाँ इमरजेंसी के लिए
हाँ हाँ हाँ
इमरजेंसी। हाँ, इमरजेंसी में भी सीट अच्छा है, देख लीजिए,
मिल जाएगा। <laughs> हाँ हाँ ठीक है।
हाँ, देखा है,
इमरजेंसी में भी सीट अच्छा है।
हाँ, लेकिन अगर पहले से एक दो दिन पहले बुकिंग कर दे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
हाँ हाँ हाँ, 1-2 दिन पहले ही बुक करना पड़ेगा।
कॉल कर ले हैं
हाँ हाँ
हाँ, क्योंकि ये पैक होता है ना ये गाड़ी एकदम।
हाँ, पैक होता है, पैक होता है,
बाकी एसी वगैरह सब चलेगा।
हाँ, एकदम एकदम फुल्ली एसी। जब तक आप लोग मेरे को ठंड हो गया नहीं बोलेंगे तब तक बंद नहीं होगा।
कोई दिक्कत। <laughs> फुल्ली एसी,
<laughs>
हाँ, फुल एसी सब
सस्पेंशन, वाटर सब मिलेगा,
चलिए, बहुत
मिलेगा।
पूरा सारी सुविधा।
बढ़िया है।
हाँ, सब।
Thank you भैया। तो दोस्तों अभी हमने आपसे मिलवाया अपने बस के ड्राइवर को। अगर आपको कहीं मतलब काठमांडू जाना हो या फिर पोखरा जाना हो तो आप इनसे संपर्क कर सकते हैं और आप इन्होंने आपको सारी जानकारी दी, इन्फॉर्मेशन दिया। तो आपको जब कभी भी नेपाल या काठमांडू जाना हो आप इनसे संपर्क कर सकते हैं, आपको हमेशा सुविधा उपलब्ध रहेगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद।
श्री बागेश्वरी माता की जय। बागेश्वरी माता मंदिर, नेपालगंज, नेपाल।